हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू टेक्विजी के क्लासेज आज हमारा प्रडक्शन का टॉपिक है मेटल फॉर्मिंग जो की पार्ट फॉर्बाट वन है इसे पहले हमने प्रडक्शन के तीन टॉपिक कंप्लीट कर लिये हैं जो की मेटल कास्टिंग मेटल कटिंग और होगी तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को बिनना किसी देरी से तो सबसे पहला कोशन आता प्रडक्शन के स्क्रीन पर यह तो इसमें पुछा है ए कॉच्छ नबर पर देखा रहे हैं इसमें इसमें टंसाइब स्ट्रेस बी जरू TREND होता है ए इसमें थे तुег देक्व इसमें पुछा हैं क्योंडक्ण सी कॉल्स स्ट्रेस जननरेत होती हैं जाग हमारा belongsब फॉर्मिंग पर्सेस होता है तो इसका सिर्च जो पुच्छ जो सिट मेटन ऐल ऑपरेशन है तो यह क्या होते हैं क्या होटव्ट इसे वर्केंग अपरेशन होता है क्या कोर्ड इंप्रोपरेशन होता है या वार्म 했p प्रसेस होता है छी के जलते है next question पर next question हमारा है कि जैसे कि आप देह सकते हो यह हमारी picture ना मूविंग मेंडरल की वंक्षेस है यह ट्यूब बनाते हैं तो इसका ॉप्शन नमबर C हमारा right answer हो давina tube drawing ठीक है इसमें क्या होताा है हमारा यहां पर एक solid part होता है, solid work piece होता है, जिसके द्वारा जब इसको roller में से पास करवाया जाता है, और मेंडल की help से इससे, हम एक finished tube manufacture करते हैं, यह question SACJ 2015 में आया हुआ है, hot working of a metal is carried out, जो hot working process है, कौन से temperature पे carried out किया जाता है, और अबस नमबर A दिया above the recrystallization temperature, B. दिया at the recrystallization temperature, और C. दिया working temperature depends upon physical condition of work piece, और D. दिया below the recrystallization temperature, तो सबसे पहले देख लेते हम hot working or cold working, जो process होता है, जो process होता हुआ होता है, तो आपकी screen पे cold working or hot working में difference दिया तो, इनको देख लेते है one by one, तो फेला difference किया है, process is done above the recrystallization temperature, ठीक है, और cold working process है वो below the recrystallization temperature और difference number two दिया, process is done on hot metal, और cold working में the process is done at room temperature, ठीक है, और तीसरा difference है, less force is required, और cold working में हमें more force is required, और fourth number है, no residual stresses is formed in the metal, और जो cold working में इसमें हमारे घास, residual stresses formed is more, ठीक है, तो इसका जो answer हो जाएगा हमारा, जो hot working process है, वो above crystallization temperature, इसका right answer हो जाएगा, तो जाकते है next question पे, तो next question है हमारा, warm metal working is applied extensively for, जो warm metal होती है working, जो किस पे use करते हैं, जादा तर, option number a दिया rolling, b दिया extrusion, c दिया forging, और d दिया drawing, तो इसका option number जो c हमारा right हो जाएगा, forging, जैसे कि आप ये process देख सकते हो, इसमें हम metal को पहले red hot कर करते हैं और उसके बाद, इसके बाद, इसके जो भी operation करना होता है, वो operation performed करते हैं, जलते next question पे, तो next question है हमारा, which one of the following manufacturing process require the provision of less gutter, तो जैसे कि आप दे सकते हो, ये हमारा close die forging है, इसके अंदर हम क्या करते हैं, फ्लेस गटर का provision रखते हैं, क्यों रखते हैं, क्योंकि जब हम इस metal, इसमें metal को compress करते हैं, तो इसमें जो extra metal होता है, वो remove होका है, इस फ्लेस गटर में आजाता है, और हमारी die है, वो completely close हो पाती है, तो इसका option number A हमारा right answer हो जाएगा, close die forging में हम फ्लेस गटर का provision रखते है करते हैं, तो next question है, ब्लेंकिंग and piercing operation can be performed simultaneously in, जो ब्लेंकिंग and piercing operation है, वो एक साथ किसमें perform किया जाता है, तो option number A है simple die, B दिया compound die, और C दिया progressive die, और D दिया combination die, तो इसमें मैं आपको बता देता हूं concept, इसमें क्या होता है, जैसे blanking और piercing दोनों हमारे क्या है, cutting operation है, ठीक है, म compound die में, ठीक है, तो option number B इसका right answer हो जाएगा, अगर हमारा A cutting operation हो और दूसरा कोई forming operation हो, तो उसके लिए हम use करते हैं, combination die, ठीक है, तो चलते हैं next question पे, तो next question हमारा blanking and drawing operation can be performed at one station of a press in the stroke of the realm in A, तो इसका answer क्या हो जाएगा, जैसे देख सकते हो, जो blanking हमारा cutting operation है, और drawing हमारा forming operation है, तो इसके लिए हम use करेंगे, combination die, तो option number C, इसका हमारा right answer हो जाएगा, चलते हैं next question पे, तो next question कुछ है, two or more cutting operation are performed at one station of the press in every stroke of the realm in A, इसका answer में बताया दिया था, जैसे कि इसमें cutting और, मतलब दोनों में क्या हो रहा है, cutting operation हो रहा है, मतलब two or more cutting operation, एक साथ किसमें perform करते है compound die में, चीक तो option number C, इसका right answer हो जाएगा, चलते है next question पे, तो next question है, in which of the following process, a small diameter thick ring expanded into a large diameter thinner ring by replacing the ring between two rolls, तो इसका option number C, हमारा right हो जाएगा, ring rolling, जैसे कि आप यह देख सकते हो, यह हमारा ring rolling का process है, इसमें, हम diameter को increase करते हैं, और इसकी जो थिकने सोती है, उसको reduce करते हैं, चलते next question पे, तो next question हमारा, the forging of the steel specimen is normally done at a temperature of, तो forging of किस temperature पे done की जाती है, तो वो की जाती है, तो यह की जाती है, तो यह की जाती है, 1400 degree Celsius पे, ठीक है, इसका right answer हो जाएगा, हमारा B, चलते है next question पे, next question हमारा, dice for wire driving are made of, जो wire driving process होता है, उसमें, जो dice बनी होती हो, किसकी बनी होती है, तो इसका option number C, हमारा right answer हो जाएगा, carbides, जैसे कि आप दे सकते हो, यह हमारा पूरा wire driving का process है, इसके अंदर, हम एक side में क्या दाते है, transize test लगाते हैं, और जब हमारी यह, wire, dice में से पास होत होता है, तो यह कुछ है die, यह हमारी किसकी बनी होते है, तो यह carbide की बनी होती है, यह इसका sectional view है, और जो die होती है, हमारी इस तरह से round shape की होती है, चलते है next question पे, next question है, the process used for relieving the internal stresses previously set up in the metal for increasing the machinability of the steel is, जो stress वेगारा generate हो जाती है, तो उनकी internal stress को remove करने के लिए, और machinability को increase करने के लिए, कौन सा process use करते हैं, या हम fully annealing use करते हैं, या normalizing करते हैं, या process annealing करते हैं, या sparodizing करते हैं, तो इसका option number C हमारा right answer हो जाएगा process annealing process करते हैं, जिससे हमारा machine ability increase हो जाती है, और internal stresses जो generate होती है due to working process, वो produce हो जाती है, चलते next question पे, तो next question कुछ है, thick valve seamless tube is produced by, तो ज method से produce किया जाता है, तो इसका option number B हमारा right answer हो जाएगा, माने समान process होता है, उसके द्वारा हम, thick valve seamless tube produce करते हैं, seamless का मतला होता है, उसमें किसी परकार का हम welding या कोई अन्य परकार का joint नहीं लगाते हैं, तो जैसे ये दे सकते हो, ये seamless pipe manufacture करनी का process है, इसका नाम होता है, माने सम free grains are formed from the earlier deformed ones, for steel this temperature is done close to, तो इसका option number C हमारा right answer हो जागा, 800 degree Celsius पर हम, जो steel उसको hold करते हैं, जिससे कि हमारे नहे grain form हो जाते हैं, चलते हैं, नेक्स्ट कॉस्टन पर, तो next question है, a sheet metal is being cut along its length in a straight line, such a cutting operation is called, तो option number A, parting, P, D, trimming, C, D, lancing, or D, slitting, slitting, प्रसेश को क्या बोलते हैं तो अन्य कौन से कौन से प्रसेश होते हैं मेटल कटिंग में तो सबसे पहला आता है हमारा फिरेशिंग क्या होता है तो टिपिकली पंचिंग ओप्रेशन इन वीच़े सिलेंड्रिकल पंच पिरसे होळ इन टूदा शीट जैसे कि आप इस पिक्चर में देख आ रहे होंगे यह हमारी शीट है तो इसके ऊपर हम क्या करते किसी सिलेंड्रिकल होळ ज जेनरेट करने को पिरेशिंग बोलते हैं और सेकंड पर दिया है Slotin तो ये पंचिंग उप्रेशन येट काम से ओंजर एंदी अगर और अगर सला ना प्रोड्यूस करके हम कोई भी रbern्ट्रनलर वहो यह कोई भी कॉंटियॉर अप्रदियूस करते हैं तो उसके लिए सब्सक्रार्च को बोलते हैं लोटें देखतेने आस् सब्सक्राइब करें तो यह हमारी ही होती है इसे बोलते है तब फॉर्थ नुम्बर प्रोड दिए नोचिंग तो पंचिंग दा है फिक्चर में देख पारे होगे यह हमारी शीट इसके एज को बंचिंग करना इसे बोलते हैं नॉचिंग नेक्स्ट उप्रोशन है हमारा निबलिंग तो निबलिंग क्या पंचिंग ए सिरीज ओप स्मॉल ओरलेपिंग स्लिट्स और होज अलोंगे पाथ तुक कट आउट ए लार्ज कॉंट्यूट से जैसे कि आप इस पिक्चर में देख पा रहे होगा इसमें हम क्या करते हैं बिल्क अरचियल कट इन धाशि़ीट सो टेट नो मिटीरल इज रिंव से आपक्चर में देख पा रहे होगा ह कसे हम इस परकार से कट करते हैं जीस्ते के हमारा मेटल रिमूव नहीं होता है ठीक है तो यह हमारा तर लांसिंग सोरी नेच्स था पार्टिंघ टो पार्टिंघ स्प्रेटिंघ यह पार्ट फोन दंग इस जो हमारी बड़ी सारी सीट पर्पहर उसमें से कोई भी प्रंटcios को इनी से कई कंद इसां प्रेद पर्मेंट्टस li और प्रेसिंग में डिफ्रेंस क्या होता ही हम देख लेते हैं तो यहां पर लिखा ब्लेंकिंग ब्लेंकिंग तू कट दा पार्ट पेरामिटर आउट ओप सीट मेटल जैसे कि आप दे सकते हैं यह हमारे ब्लेंकिंग उपरेशन है इसके हम अंदर हमारा जो कट आउट सकते हैं और अगर आप इनको कर लेते तो आप प्रिक्षा में अच्छा स्कॉर कर सकते हो और अगर आपने रिख्षया का अब तक स्पस्क्राइब नहीं किया आप सब्सक्राइब बटन के सब्सक्राइब कर सकते हो और अपने अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर सकते हो थैंक यू फौर वाचिंग अधेन आज़े